10 या 11 अक्टूबर कब है नौमी नोट करे सही डेट या पूजा का सुब मोहरत नमस्कार मेरा नाम नहा है और आप रूबरू बिहार देख रहे हैं इस साल नौरात्री में अश्टमी और नौमी तिथी को लेकर लोगों के मन में काफी सारी कन्फूजन है तो ऐसे में हम आपको बताएंगे कि नौरात्री की नौमी कब है बतादे कि इस साल अश्टमी और नौमी एकी दिन 11 अक्टूबर 12 को बनाई जाएंगी बतादे कि नौमी तिथी 11 अक्टूबर को दोपहर 12 बज़ कर 6 मिनट पर प्रारंप होगी और नौमी तिथी का समापन 12 अक्टूबर को सुबह 10 बज़ कर 5 मिनट पर होगा इस साल अश्टमी और नौमी एकी दिन है बतादे कि नौरात्री की नौमी को मा दुर्गा के नौम स्वरूप मा सिध्धी दात्री की पोजा के जाती है अब ऐसे में आपके मन में एक सवाल जरूर ही आ रहा होगा कि आखिर एकी दिन क्यों मनाई जाएगी अश्टमी और नौमी तो बतादे कि जो 30 गर्णा के अनुसार इस वर्ष सप्तमी तिथी 10 अक्टूबर को दोपहर 12 बज़ कर 31 मिनट तक रहेगी इसके बाद अश्टमी तिथी 10 अक्टूबर को दोपहर 12 बज़ कर 32 मिनट से आररंप होकर 11 अक्टूबर को दोपहर 12 बज़ कर 6 मिनट तक रहेगी हिंदु धरम गरंथो के अनुसार सप्तमी युक्त अश्टमी का वरत रखना निसिद है इसलिए अश्टमी का वरत 11 अक्टूबर को क्या जाएगा रातरी कालीन अश्टमी तिथी की पूजा 10 अक्टूबर को महा निसा में की जाएगी और 11 अक्टूबर 24 को नौमी मनाई जाएगी इस दिन भक्त मा सिद्धी दातरी की विसीस पूजा करते हैं जिसमें हवन और कन्या पूजन सामिल होता है बतादे कि नौरातरी में अश्टमी और नौमी के दिन कन्या पूजा का विसीस महत्त होता है इस दिन 9 कन्याओं को देवी का सौरूप मानते हुए उन्हें भोजन कराया जाता है पचांग के अनुसार 11 अक्टूबर को पूजा का मोहरत सुबह 6 बजकर 20 मिनट से लेकर 7 बजकर 47 मिनट तक रहेगा इस उसर पर घरों में खासत और से हलवा पूरी सबजी, खीर, मिठाई आदी बनाया जाते हैं इस दोरान पूरी सुद्धता का विश्यस ध्यान रखा जाता है कन्या की भोजन के बाद उनकी पैर छुकर माता को बिदा किया जाता है